कहानी की शुरुआत में हमें दिखाई जाती है एक बहुत भयानक सा जंगल। वहाँ पे इंसानों ने बहुत सारा कैमरा लगा दिया था। यदि उस जंगल में कोई नया क्रिएचर होता है तो उसे उस कैमरे में रिकॉर्ड किया जा सके। फिर हमें दिखाया जाता है एक डॉक्यूमेंट्री बनाने वाला पूरा टीम होता है, जो कि जंगल में वीडियो बनाते थे। ये सभी टीम में जितने भी मेंबर्स थे काफ़ी ज़्यादा खुश थे और यही सभी लोगों ने उस डरावने से जंगल में वहाँ कैमरा लगाया था। फिर ये सभी लोग जाते हैं उस जंगल में नए फुटेज लेने के लिए कि क्या क्या रिकॉर्ड हुआ उस कैमरा में। फ़िलहाल के लिए उस कैमरे में अभी तो कुछ रिकॉर्ड नहीं हुआ था, लेकिन आगे कुछ यहाँ पे खतरनाक सा होने वाला था। ये लोग जंगल में काफ़ी ज़्यादा एक्सप्लोर कर रहे होते हैं, घूम रहे होते हैं और ये लोग काफ़ी अच्छा से वहाँ पे वीडियो बना रहे होते हैं। अब यहाँ पे रात हो जाती है, हमें दिखाया जाता है कि उसी जंगल में एक शिकारी होता है जो हिरन को मार के वहीं पे पका के खा रहा होता है और उस शिकारी का कुत्ता भी वहीं पे होता है। फिर अचानक से शिकारी के कुत्ते को अजीब सा आवाज़ आता है। शिकारी का कुत्ता जो होता है वो जंगल की तरफ़ भाग जाता है। इतने में शिकारी डर जाता है और अपना गन उठा लेता है। शिकारी जैसे ही अपने कुत्ते के पीछे पीछे जाता है, उस शिकारी को वहाँ पे जंगल का अजीब सा कोई जीव खा जाता है। उसी जंगल में बहुत दूर जो डॉक्यूमेंट्री बनाने वाले टीम लोग आए हुए थे, उन्हें भी वहाँ पे एहसास होता है कुछ अजीब से जीव का और वह अपने थर्मल कैमरा में रिकॉर्ड कर पाते कुछ भयानक सा जीव, जिसके बारे में इंसान आज से पहले कभी भी नहीं जानता था। अब ये लोग यहाँ पे रात हो जाता है, ये लोग बैठ के चिल कर रहे होते हैं और ये डिस्कस कर रहे होते हैं कि आखिर वो किस तरह का जीव हो सकता है। ये लोग यहाँ पे खुश होते हैं क्योंकि इन लोगों ने कोई नए से जीव का खोज किया था। अब यहाँ पे रात हो जाता है, इन लोगों को जंगल में ही रहना था। ये सभी अपना अपना टेंट लगा के सो रहे होते हैं। इतने में जो लड़की होती है अपने टेंट से बाहर आती है, उसे बहुत डर लग रहा होता है। तो वह जो लड़की थी अपने दोस्त के ही टेंट में चली जाती है सोने के लिए। फ़िलहाल तो यहाँ पे इनका पहला रात कट जाता है, सुबह हो जाता है यहाँ पे। अगले सुबह जंगल से एक बड़ा सा कंगारू आता है और वह कंगारू एक लड़की को बहुत सैड तरीका से देखता है, जैसे वह कंगारू जंगल में बहुत बड़े मुसीबत से जूझ रहा हो। वह लड़की भी उसे देख के काफ़ी सैड हो जाती है। फिर वो कंगारू वहाँ से भाग जाता है। फिर हमें दिखाया जाता है जो डॉक्यूमेंट्री बनाने वाले सभी टीम होते हैं वो जंगल के अंदर और जाते हैं। फिर रास्ते में इनको पेड़ गिरा हुआ मिलता है। ये लोग पेड़ को काट के आगे बढ़ते हैं। जैसे थोड़ा और अंदर जंगल में जाते हैं, यहाँ तो बहुत भयानक सा पेड़ गिरा हुआ था, जिसको काट के अलग करने में बहुत समय लग जाता। ये लोग अपना गाड़ी यहीं पे छोड़ देते हैं और यहाँ से पैदल जाते हैं। जंगल के अंदर काफ़ी ज़्यादा चलने के बाद इनको एक अजीब सा घर मिलता है, जहाँ पे कोई भी नहीं रहता था। ये लोग वीडियो बना रहे होते उस घर का। फिर जो लड़की होती है वो अपना ड्रोन उड़ाती है, उसमें देखती है तो काफ़ी घना जंगल था ये। फिर वो लड़की ज़मीन पे देखती है तो हैरान हो जाती है। जिस कंगारू को उस लड़की ने कुछ देर पहले अभी देखा था, उस कंगारू को यहाँ किसी ने खा डाला था, उसका सिर्फ़ हड्डी यहाँ बचा था। वो लड़की पूरा शौक हो जाती है ये चीज़ देख के। वहीं पे उनको एक अजीब तरह के जानवर का बाल मिलता है पेड़ में फंसा हुआ। ये लोग समझ जाते हैं कि यहाँ पे कोई अननोन क्रिएचर है, इसके बारे में इंसान अभी तक नहीं जानता है। वहाँ पे उनका कैमरा भी लगा हुआ था रात भर के लिए। फिर उस कैमरे के फुटेज में ये लोग चेक करते हैं तो इनको कुछ साफ़ नज़र नहीं आता है, क्योंकि कोई अजीब सा बड़ा सा जीव था जो इनके कैमरे के एकदम एग्जैक्ट आगे खड़ा हो गया था, जिस वजह से इन्हें कुछ भी नहीं दिखती है कैमरे में।
फिर उस जंगल का जो सिक्योरिटी था उसको ये लोग फ़ोन करके बता देते हैं किसी भी शिकारी को और कोई भी आदमी को जंगल में ना आने दिया जाए, क्योंकि यहाँ पे कोई अजीब सा क्रिएचर है जिसके बारे में ये अभी लोग पता कर रहे हैं। फिर अचानक से ये लोग को दिखाई देता है एक लकड़ी पे बहुत बड़े पंजे का निशान। ये लोग उस पंजे का साइज़ को देख के काफ़ी दंग रह जाते हैं। फिर जो जंगल का सिक्योरिटी गार्ड होता है वह जंगल में थोड़ा आगे की तरफ़ बढ़ता है तो उसे वहाँ पे उस शिकारी का मिलता है सामान जो वहाँ पे मारा जा चुका था। इतने में सिक्योरिटी गार्ड को उस शिकारी का कुत्ता दिखाई देता है। फिर अचानक से कोई अजीब सा चीज़ उस सिक्योरिटी गार्ड को मार डालता है। अब यहाँ पे डॉक्यूमेंट्री बनाने वाले सारे लोग यहाँ पे वीडियो बना रहे होते हैं। अचानक से उनको जंगल में से कुछ आवाज़ें आती है। जब वो जंगल की ओर अच्छे से देखते हैं तो उन्हें कुछ भी दिखाई नहीं देता है, लेकिन उन सभी को पेड़ के ऊपर कोई बहुत बड़ी सी अजीब सी चीज़ दिखाई देती है। ये लोग यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाते हैं क्योंकि इन लोगों ने धरती पे कोई नए जानवर का खोज कर लिया था। इतने में वहाँ पे ड्रोन उड़ाने का सोचते हैं ये लोग। ड्रोन को देख के वहाँ पे वो अजीब सा चीज़ वहाँ से दूर चला जाता है। जो एक लड़का होता है डॉक्यूमेंट्री टीम में, वह उसका पीछा करने लगता है। सभी लोग उसे मना करते हैं लेकिन वो अपने ड्रोन के पीछे जाने लगता है। ड्रोन के पीछे भागते समय जो एक लड़की होती है वो गड्ढे में गिर जाती है। जैसे वो लड़का उस लड़की को निकालने के लिए एक लकड़ी नीचे करता है, इतने में कोई बड़ा सा अजीब सा चीज़ उस लड़के को वहाँ से घसीट के ले जाती है। गड्ढे में गिरी हुई लड़की काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाती है ये देखकर। अब बहुत ही मुश्किल से लकड़ी के सहारे वह लड़की गड्ढे के ऊपर आ जाती है। इतने में जो दूसरी लड़की होती है वो अपने गाड़ी के अंदर छिप गई थी। अब जो लड़की गड्ढे से बाहर आई थी उसे वहाँ पे दिखाई देता है कोई बहुत भयानक सा जीव। लड़की को बचाने के लिए उसकी दोस्त गाड़ी में बैठ के पूरा सायरन को बजा देती है, जिस वजह से वह जीव उसके पास आने लगता है। गाड़ी में बैठी हुई लड़की काफी ज्यादा डर जाती है इस चीज से। इतने में उसे कुत्ता दिखाई देता है जो उस शिकारी का था जो मारा जा चुका था। वह जो कुत्ता था दोस्तों वो काफी ज्यादा डरा हुआ था किसी चीज से। फिर जो लड़की गड्ढे में गिरी हुई थी वह एक छोटे से घर में जाके छिप जाती है। अब हमें दिखाया जाता है जो लड़का होता है जिसको वो अजीब सा चीज घसीट के ले जाता है, वह लड़का अभी जिंदा होता है। वह एक पेड़ पे होता है। वह लड़का काफी ज्यादा जख्मी था और वह पेड़ से नीचे गिर जाता है, जिससे वह उसका हालत और खराब हो जाता है। वह लड़का एक पेड़ के अंदर जगह होता है उसमें छिप जाता है और उसको यहाँ पे काफी ज्यादा दर्द हो रही होती है। जब वो लड़का पेड़ के ऊपर अपना सर करता है उसे दिखाई दे देता है फाइनली यहाँ पे वो बहुत अजीब सा जीव जिसके बारे में कोई भी नहीं जानता था। वह भयानक सा जीव उस लड़के को वहाँ पे खा लेती है। अब जो लड़की छोटे से घर में छिपी हुई थी उस पर अजीब सा जीव हमला कर देता है। बहुत मुश्किल से वो लड़की भाग के अपने गाड़ी के पास आ जाती है जिसमें एक लड़की पहले से छिपी हुई थी। जो लड़की भाग के आई थी घर में से वो लड़की बताती है कि उसके साथ जो लड़का था उसकी जान का यहाँ पे खतरा है, उसके चिल्लाने की आवाज़ उसने सुनी थी, हमें उसे बचाना होगा। हम दोनों लड़की और वो कुत्ता चले जाते हैं उस लड़के को बचाने के लिए, लेकिन वह लड़का को तो पहले ही खा चुका था वो अजीब सा जीव। जब ये लोग वहाँ पे उस पेड़ के पास पहुँचते हैं तो ये लोग देख के हैरान हो जाते हैं।
यहाँ पे पूरा चारों तरफ खून ही खून हो चुका था। अब ये लोग समझ जाते हैं कि वह लड़का अब नहीं रहा। अब जल्दी से ये लोग अपने भाग के गाड़ी में आते हैं वापस। बहुत मुश्किल से ये लोग अपने गाड़ी को स्टार्ट करके वहाँ से भागने लगते हैं, लेकिन कुछ दूर जाते ही अचानक से उनका गाड़ी एक गड्ढे में फंस जाता है। ये लोग गाड़ी में से एक रस्सी बांध के पेड़ में सोचते हैं कि गाड़ी को ऊपर खींच ले, लेकिन ऊपर चढ़ने के बजाय गाड़ी यहाँ गड्ढे में गिर जाता है। ये दोनों गाड़ी के अंदर ही फंसे होते हैं। इतने में वो अजीब सा बड़ा सा चीज उन पे हमला कर देता है। बहुत मुश्किल से ये लोग अपना जान बचाते हैं। जो इनके साथ शिकारी का कुत्ता होता है वो काफी ज्यादा भौंकने लगता है। ये लोग अपना गन उठा लेते हैं, वह अजीब से जीव को मारने वाले होते हैं, लेकिन फिर ये दोनों सोचते हैं कि यह अपने प्रजाति का कहीं आखिरी प्राणी हो। ये दोनों काफी ज्यादा जख्मी हो चुके थे, लेकिन फिर भी ये लोग उसको गोली नहीं चलाते हैं। उसके बगल में वो गोली चलाते हैं जिस वजह से वो डर के भाग जाए, और यही होता है, वो अजीब सा जीव वहाँ पे डर के भाग जाता है गोली की आवाज से। यह दोनों लड़की वापस चले आती है। ये लोग का काम था डॉक्यूमेंट्री बनाना, लेकिन इन लोगों की जिंदगी पे ही डॉक्यूमेंट्री बन चुका था। इनका जो दोस्त था लड़का, वो अब मारा जा चुका था इसमें। यह दोनों बहुत मुश्किल से वहाँ पे बची थी। इन लोगों ने जंगल में अजीब से जानवर का खोज कर लिया था और फिर ये लोग जंगल से वापस आ जाते हैं। और इसी तरह ये कहानी यहाँ पे खत्म होती है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हो, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए इस तरह की और वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।